दोस्तों, जैसे ही उम्र 40 से 45 तक पहुंचती है, वैसे ही जोड़ों में दर्द, अकड़न और सूजन आरंभ हो जाती है, जिसके कारण चलने फिरने और अन्य काम करने में असहजता महसूस होने लगती है। इस समस्या को हिंदी में गठिया तो इंग्लिश में अर्थराइटिस कहा जाता है। लेकिन दोस्तों, गठिया रोग होता क्या है? दरअसल जोड़ों की कार्टिलेज, जो कि जोड़ों को सुरक्षा प्रदान करने और उनको हिलाने डुलाने का कार्य करती है, किंतु गठिया रोग में ये कार्टिलेज टूट जाती है, जिससे कि जोड़ों में समस्या उत्पन्न होती है। दोस्तों, गठिया रोग होने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि जोड़ों में टूट फूट हो जाना, हड्डी टूटना या फिर कोई चोट लगना, बैक्टीरिया या फिर वायरल संक्रमण हो जाना, और कई बार ये समस्या आनुवंशिक तौर पर बड़ों से बच्चों में भी आ सकती है। दोस्तों, वैसे तो गठिया रोग होने का साधारण सा लक्षण ये होता है कि हमारे घुटनों में और जोड़ों में दर्द होना शुरू हो जाता है, लेकिन इसके और भी कई लक्षण हो सकते हैं, जैसे कि त्वचा का लाल और गर्म हो जाना, अकड़न होना, सूजन होना, जोड़ों में दर्द, जोड़ों में सीमित हलचल रहना, ये सभी लक्षण होते हैं गठिया रोग के हो जाने के। तो दोस्तों, आज इस वीडियो के जरिए मैं आपको तीन ऐसे गजब के बेहतरीन उपाय बताऊंगा, जिनका यदि आप नियमित रूप से पालन करते हैं तो आप अपने गठिया रोग को जड़ से समाप्त कर सकते हैं। जिनमें सबसे पहला होता है सेब के सिरके का सेवन करना। इस नुस्खे के द्वारा सबसे पहले आप एक कप गर्म पानी ले लीजिए और उसमें एक चम्मच सेब का सिरका और एक ही चम्मच शहद डालकर अच्छे से इसको मिश्रित कर ले। दोस्तों, इस औषधि को आपको रोजाना सुबह के समय खाली पेट सेवन करना है। आप मात्र दो सप्ताह के अंदर ही अपने जोड़ों में नई जवानी महसूस करने लगोगे। दोस्तों, दूसरे उपाय में आपको एक चम्मच पिसी हुई अदरक, एक चम्मच जीरा और आधी चम्मच काली मिर्च लेनी है और उन्हें अच्छी तरह से कूट पीस कर मिला लेना है। इस मिश्रण को आपको रोजाना आधा कप की मात्रा में पानी के साथ दिन में तीन बार सेवन करना चाहिए। इससे भी आपको बहुत ही जल्द फायदा प्राप्त हो जाता है। लेकिन दोस्तों, इसके साथ आपको अपने जोड़ों पर मसाज भी करनी होती है। इसके लिए आपको सरसों के तेल को गर्म करना है और उसमें बराबर मात्रा में प्याज का रस मिलाना है। दोस्तों, इस मिश्रण से दिन में दो बार जोड़ों की मसाज अवश्य करें। ये मसाज भी हमारे जोड़ों के लिए बहुत ही गजब की फायदेमंद होती है। तो दोस्तों, आज के इस नुस्खे में बस इतना ही। Thanks for watching my video friends.